सवाल नमबर एक वह कौन सा जानवर लोहे की कील को भी हजंग कर सकता है आपका ओप्षन है ये सुत्रमुल्ग, बी मगरमच, सी हाथी, डी गेंड़ा आपका सही जवाब है बी मगरमच, सवाल नमबर दो, दुनिया का ऐसा कौन सा सागर है जिसमें कोई डूब नहीं सकता आपका ओप्षन है ये पुरसांत महासागर, बी हिंद महासागर, सी दच्चिन महासागर, डी मृत सागर आपका सही जवाब है डी मृत सागर सवाल नमबर तीन, इनसान के सरीर का कौन सा अंग बिजली पैदा कर सकता है आपका ओप्षन है ये दिमाग, बी आख, सी किड्नी, डी तवचा आपका सही जवाब है ये दिमाग, सवाल नमबर चार कौवा किस देश का राष्टिय पक्ची है आपका ओप्षन है ये आस्ट्रेलिया, बी भुटान, सी निपाल, डी पाकिस्तान आपका सही जवाब है बी भुटान, सवाल नमबर पांच भारत में एक रुप्या के नोट पर किसके अस्ताचर होते है आपका ओप्षन है ये राष्टपती, बी आर्बी आई गौर्णर, सी वीद सजीव डी परधान मंत्री आपका सही जवाब है सी वीद सजीव सवाल नमबर छे, दुनिया में कुल कितने देश है आपका ओप्षन है ये एक सो पच्पन देश, बी एक सो पांच देश, सी एक सो पंचानबे देश, डी एक सो नब्बे देश, आपका सही जवाब है सी एक सो पंचानबे देश, सवाल नमबर साथ, कुत्व मिनार की उच्चाई कितनी है आपका ओप्षन है ये तिहत्तर मीटर, आपका सही जवाब है ये तिहत्तर मीटर, सवाल नमबर आठ, कबड़ी में कितने खिलारी होते हैं, आपका ओप्षन है ये छे खिलारी, बी आठ खिलारी, सी बारा खिलारी, डी बीस खिलारी, आपका सही जवाब है सी बारा खिलारी, सवाल नमबर नो, थाइलेंड की राष्टिये पुस्तक क्या है, आपका ओप्षन है ये भागवत कीता, बी महाभारत, सी रामायन, डी रामचरित्र मानस, आपका सही जवाब है सी रामायन, सवाल नमबर दस, कौन सी सबजी खाने से खून साप होता है, आपका ओप्षन है, आपका सही जवाब है, डी करेला, सवाल नमबर ग्यारा, नीला गुलाब कहां पाया जाता है, आपका ओप्षन है, ये अमेरिका, बी जापान, सी स्री लंका, डी भारत, आपका सही जवाब है, बी जापान, सवाल नमबर बारा, वो कौन सा पक्ची है, जो केवल बारिस का पानी पीता है, आपका ओप्षन है, ये गौरईया, बी चातक, सी सारस, डी बुलबुल, आपका सही जवाब है, बी चातक, सवाल नमबर तेरा, किस नदी को दचिन गंगा कहा जाता है, आपका ओप्षन है, ये गंगा नदी, बी सतलुज नदी, सी गुदावरी नदी, डी यमना नदी, आपका सही जवाब है, सी गुदावरी नदी, सवाल नमबर चोदा, सबसे लंबे समेत तक जीने वाला जानवर कोन सा है, आपका ओप्षन है, ये हाथी, बी कंगारू, सी कच्वा, डी हीरण, आपका सही जवाब है, सी कच्वा, सवाल नमबर पंद्र, भारत में गन्ने का स्वाधिक उत्पादन की सराज में होता है, आपका ओप्षन है, ये उत्तर परदेश, आपका सही जवाब है, ये उत्तर परदेश, आपका सही जवाब है, झाल झाल